दोस्तों, आपकी whatsapp dp आप जिसको चाहेंगे उसी को दिखाई देगी, जिसको आप नहीं चाहेंगे नहीं दिखाई देगी। आप देख सकते हैं यह है मेरी whatsapp dp और इस बंदे को मेरी whatsapp dp अभी दिखाई दे रही है। तो मैं चाहता हूं कि इस बंदे को मेरी whatsapp dp दिखाई ना दे, तो ऐसा मैं कर सकता हूं। मुझे इसके नंबर को डिलीट नहीं करना है, ना ही इसके नंबर को ब्लॉक करना है। इस तरह से दोस्तों आप अलग-अलग नंबर के लिए ये सेटिंग कर सकते हैं। तो अगर आप इस ट्रिक को सीखना चाहते हैं तो सबसे पहले आप इस वीडियो को लाइक कर दीजिए। अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो अभी सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ में बेल आइकॉन को दबाकर ऑल पर सेट जरूर कीजिए, ताकि जैसे ही मैं कोई नया वीडियो अपलोड करूं तो इसकी जानकारी सबसे पहले आपको मिल जाए। इसके बाद आपको एक कमेंट कर देना है whatsapp dp, एक कमेंट जरूर कीजिए। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। तो सबसे पहले दोस्तों आपको अपने फोन में एक एप्लीकेशन को डाउनलोड कर लेना है। इस एप्लीकेशन का डाउनलोड लिंक मैं आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, वहां से आप इस ऐप को आसानी से डाउनलोड कर सकते हैं। इसके बाद आपको यहाँ पर पैटर्न पर क्लिक करना है और यहाँ पर अपना एक लॉक सेट कर लेना है। एक बार कंफर्म करते हैं। कंफर्म करने के बाद आपको यहाँ पर अपना एक ईमेल एड्रेस ऐड कर देना है। चाहे तो आप इसे यहाँ पर, अ, स्किप भी कर सकते हैं। आपको यहाँ पर क्लिक कर देना है। एक बार बैक आएंगे तो ये हट जाएगा, ठीक है। इसके बाद परमिशन को अलाउ करना है। परमिशन को अलाउ करने के बाद यहाँ पर आपकी कॉन्टैक्ट लिस्ट शो हो जाएगी। आपके मोबाइल में जितने भी नंबर है वो सभी यहाँ पर दिखाई देंगे। इन्हें मैंने सिक्योरिटी की वजह से हाइड किया हुआ है, ठीक है। अब दोस्तों आपको क्या करना है, जिससे भी आप अपनी whatsapp dp hide करना चाहते हैं उसका नंबर आपको देख लेना है। तो यहाँ से मैं बैक आता हूँ। मैं चाहता हूँ जो नंबर मैंने सेव किया हुआ है इमरान ऐप, इसको मेरी whatsapp dp दिखाई ना दे। मैं यहाँ पर आपको पहले एक मैसेज करके दिखाता हूँ। आप देख सकते हैं यहाँ पर मैसेज आ चुका है और इस बंदे को पता भी चल जाएगा कि हमने इसे ब्लॉक नहीं किया है, क्योंकि वो हमें मैसेज करेगा तो उसके मैसेज हमें रिसीव होंगे, ठीक है। तो अब हमें आना है एप्लीकेशन में, सॉरी यहाँ पर आते हैं एप्लीकेशन में। एप्लीकेशन को मैंने ओपन किया और यहाँ पर जो लॉक हमने सेट किया था वो डालते हैं और यहाँ पर हम देख लेते हैं ये रहा इमरान ऐप, ठीक है। अब दोस्तों आपको क्या करना है, उसके नाम के सामने जो आई का आइकॉन है एक बार आपको उस पर क्लिक करना है। सिर्फ आपको एक बार क्लिक करके ओके करना है। जैसे ही आप ओके करेंगे तो हिडन कॉन्टैक्ट में उसका नंबर यहाँ पर आ जाएगा और उसके व्हाट्सएप से आपकी whatsapp dp hide हो जाएगी 10 से 15 सेकंड में। अभी यहाँ पर whatsapp dp दिखाई दे रही है, जैसे ही मैं इस पर क्लिक करूंगा आप देखिए whatsapp dp hide हो चुकी है। अब इस बंदे को मेरी whatsapp dp दिखाई नहीं दे रही है। अगर ये मुझे मैसेज करेगा तो उसके मैसेज आएंगे, मैसेज पर डबल टिक भी शो होगा। जैसे कि यहाँ पर आप देख सकते हैं मैसेज पर अभी डबल टिक शो नहीं हुआ है, अब शो हो चुका है और मैसेज भी यहाँ पर आ चुका है। यानी कि इस बंदे को पता चल जाएगा कि मैंने उसे ब्लॉक नहीं किया है, लेकिन उसके समझ में नहीं आएगा कि whatsapp dp दिखाई क्यों नहीं दे रही है। इस तरह से आप अलग-अलग नंबर के लिए whatsapp dp को हाइड कर सकते हैं, ठीक है। अगर आपको इसे अनहाइड करना है तो वापस से आपको यहाँ पर आई के आइकॉन पर एक बार क्लिक करना है और ओके करना है। तो यहाँ पर आप देखेंगे आपकी whatsapp dp उस बंदे को 10 से 15 सेकंड में दिखाई देगी। तो यहाँ पर मैं फिर से क्लिक करता हूं तो यहाँ पर आप देख लीजिए अभी कुछ ही सेकंड में यहाँ पर whatsapp dp दिखाई देगी। आप देख सकते हैं whatsapp dp यहाँ पर दिखाई दे रही है।
तो इस तरह से दोस्तों आप किसी से भी अपनी whatsapp dp hide कर सकते हैं। लेकिन ये सेटिंग करने से पहले आपको व्हाट्सएप में एक सेटिंग भी कर लेना है जो मैं आपको बताना भूल गया। आपको व्हाट्सएप की सेटिंग में आना है, अकाउंट में आना है। अकाउंट में आने के बाद दोस्तों आपको यहाँ पर प्राइवेसी में जाना है और आपको यहाँ पर प्रोफाइल फोटो में आकर इसे my contact पर सेट कर देना है। तो इतनी सेटिंग आपको व्हाट्सएप में कर लेना है। तो है ना दोस्तों यूजफुल ट्रिक। तो इस एप्लीकेशन का डाउनलोड लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। मेरा अगर ये वॉलपेपर पसंद है तो इसका भी डाउनलोड लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो अगर आपको ये वीडियो थोड़ा सा भी पसंद आया है तो इस वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। मिलते हैं अगली वीडियो में। Thank you.